Hello friends, welcome back to my channel. So friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, ये था जो कल आप लोगों ने देखा वो था होम टूर, और आज ये है Kitchen का टूर। मैं अपने भाई के Kitchen का टूर लेके आप लोगों के लिए आई हूँ, जो कि चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये ऊपर की साइड तीन कैबिनेट दे रखे हैं, जिनमें सबसे जो कॉर्नर वाला कैबिनेट है उसमें कोई सेल्फ नहीं है, तो इसको क्रॉकरी यूनिट बना दिया है। जो भी क्रॉकरी डेली यूजेस की और एक्स्ट्रा जो भी कप वगैरह है और एक्स्ट्रा सामान वो यहाँ पे रख दिया है। उसके बाद आते हैं सेकंड यूनिट में। सेकंड यूनिट में भी जो डेली यूज़ में आने वाला खाना बनाने का जो भी सामान होता है वो यहाँ पे रख दिया है। और अभी ना ज़्यादा क्योंकि रेंट पे रहते हैं इस वजह से भी ज़्यादा सामान नहीं है, तो बहुत आपको बहुत ही अच्छे स्टाइलिस्ट इस टाइप के डब्बे वगैरह नहीं दिखेंगे। बाकी ये पूरा ग्रॉसरी का आइटम है, यहाँ पे जो भी ग्रॉसरी का है वो आइटम रख दिया है। इसमें भी सेल्फ दे रखी है। तो ऊपर इस तरीके से तीन कैबिनेट दे रखे हैं वुड के। उसके बाद आते हैं इस साइड, तो यहाँ पे ये सिंक एरिया है और इधर ये आर ओ लगा हुआ है। उसके बाद इधर जो ये प्लेटफॉर्म है यहाँ पे हमारा गैस कुकटॉप रखा है, जो कि अभी देखिए जो लंच अभी हम लोगों ने किया है तो अभी यहाँ पे रखा हुआ है, अभी अभी हम लोग लंच करें हैं। और इधर ये बर्तन वाली डलिया, उसके बाद इधर पतला से एक प्लेटफॉर्म दे रखा है, वहाँ पे डेली यूजेस के कप और केटल और जो स्पून स्टैंड ये सब यहाँ पे रखा हुआ है। इधर फ्रिज है। उसके बाद आते हैं इस साइड के गैस के नीचे वाले कैबिनेट में, तो सबसे कॉर्नर में सिलेंडर के लिए कैबिनेट दे रखा है। और उसके बाद में ये बॉटल रैक है, तो यहाँ पे चाय की केतली वगैरह इस टाइप का सामान रखा है। और ये ऊपर एक बड़े बर्तन रखने की रैक है। बर्तन भी अभी बहुत ज़्यादा नहीं है, जैसा कि मैंने बताया कि रेंट पे रहते हैं। और ये नीचे इंडक्शन रखा हुआ और भी जो एक्स्ट्रा सामान होता है वो सब है। और यहाँ पे इधर मिक्सी और चावल आटे के डब्बे ये सब रखा है। और इधर जो सिंक के नीचे का एरिया है वहाँ पे कोई कैबिनेट नहीं लगा है, तो वहाँ पे जो अभी आर ओ का पानी निकलता है वो बॉटल्स रखी हुई हैं। तो ये कुछ इस तरीके से है। और Kitchen ये ओपन है, बाहर के डोर से आते ही तुरंत Kitchen है, तो चिमनी वगैरह की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। और ये इधर पूरे में ऐसे टाइल्स लगे हुए हैं, तो बाहर का मेन जो जिधर से एंट्री मतलब करते हैं घर की, और वो गेट से घुसते ही सीधे Kitchen है, तो ओपन है, तो यहाँ पे चिमनी की ज़रूरत भी नहीं। ये आन्या उधर से हेलो कर रही थी। और उसके बाद में कुछ इस तरीके से पूरे Kitchen का ओवरव्यू मैं आपको देती हूँ, तो कुछ इस तरीके से है। तो मतलब उलझन नहीं होगी खाना बनाने में, कैबिन चिमनी हो चाहे ना हो, क्योंकि पूरा ओपन है इस वजह से। और इस ये वाला प्लेटफॉर्म जो है वो देखिए इतना है ये प्लेटफॉर्म, उसके बाद सामने सिंक एरिया का, और उसके बाद इधर ये पतला सा प्लेटफॉर्म है। और इस साइड की जो रैक दी है उन वो कवर्ड नहीं है, नीचे जो दी है पतले वाले प्लेटफॉर्म के नीचे वो कवर्ड नहीं है, तो वहाँ पे भी आप कुछ भी रख सकते हैं, जैसे डेली यूज़ का सामान है और नीचे आलू वगैरह प्याज वगैरह ये सब रखे हुए हैं। तो कुछ इस तरीके से छोटा सा ही है लेकिन बहुत ही ठीक है दो लोगों के लिए। तो ये है कुछ Kitchen का पूरा ओवरव्यू, और एक बार मैं आपको सामने से भी दिखा देती हूँ। तो मैंने सोचा जब मैंने होम टूर कराया तो Kitchen भी आप लोगों को अच्छे से दिखा देते हैं कि किस तरीके से है Kitchen. और सिंक एरिया के बाद भी थोड़ा सा जो चौड़ा सा प्लेटफॉर्म है वहाँ पे आराम से बर्तन की डलिया वगैरह आ जाती है। और इधर केटल लगी रहती है इलेक्ट्रिक वाली, पानी वानी गर्म करने के लिए। तो ये था हमारा Kitchen छोटा सा जो मैंने आपके साथ शेयर किया। इधर सब्जी वगैरह रखने के लिए है ओपन में ही।
सो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये Kitchen आपको? और बहुत ही छोटा सा है लेकिन दो लोगों के लिए तो बहुत ही अच्छा है, अच्छे से सारा सामान इसमें आ जाता है, क्योंकि रेंट पे रहते हैं तो अभी ज़्यादा सामान भी नहीं है। और ज़्यादा सामान बढ़ाने से भी क्या है कि क्योंकि ट्रांसफ़र वगैरह होता रहता है तो ज़्यादा सामान बढ़ा ले फिर बड़ी दिक्कत हो जाती है उसको लाने ले जाने में, इस वजह से थोड़ा सा ही सामान है। तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों को अपने भाई के Kitchen का Kitchen tour दे देती हूँ कि कैसा है। तो आप लोग बताइएगा कैसा लगा आपको ये छोटा सा Kitchen. अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।